जय गुरु, नमस्कार, welcome back to my channel. कैसे हैं आप सब? आई होप कि आप सब ठीक होंगे। मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ। और अभी का समय हो रहा है सुबह का साढ़े छः बज रहा है और आज हमें थोड़ा सा लेट हो गया जगने में, क्योंकि और अभी साढ़े छः हो रहा है और सात बजे तक मुझे Sanvi को स्कूल भेजना और इस तीस मिनट के अंदर में हमारे पास बहुत सारा काम है। इस तीस मिनट के अंदर में मुझे इतना सारा काम हो गया है और मुश्किल लग रहा है कैसे मैनेज हो पाएगा, क्योंकि आज बहुत लेट हो गया जगने में। बिल्कुल ही आज मन नहीं कर रहा था बेड से निकलने का, तबीयत थोड़ी ख़राब सी लग रही थी तो इसलिए मन नहीं हो रहा था, तो इसलिए थोड़ी सी आलस करने से ना पूरा दिन बिगड़ जाता है, टाइम मैनेज नहीं हो पाता है काम करने में। और मैं जल्दी जल्दी में झाड़ू भी लगा रही थी, बीच बीच में मैं बाबू को भी आवाज़ दे रही थी, हस्बैंड को भी आवाज़ दे रही थी, आप लोग तो जल्दी जग जाओ ताकि बाबू को रेडी करो जल्दी जल्दी जग के। मैं हस्बैंड को बार बार आवाज़ लगा रही थी क्योंकि हस्बैंड भी नहीं जग रहे थे, तो इसके कारण मुझे काम भी कर रही थी, बार बार आवाज़ भी लगा रही थी उन लोगों को। और आज मुझे पूरे दौड़ दौड़ के काम करना पड़ा है, ऐसा लग रहा है, क्योंकि अगर थोड़ा सा लेट कर जाओ ना मॉर्निंग में तो सारा काम पूरा बहुत ही ज़्यादा स्पीडली में निकालना पड़ता है, नहीं तो फिर मैनेज ही नहीं हो पाता। और इस तीस मिनट के अंदर में मुझे झाड़ू लगाना था, क्योंकि बिना झाड़ू लगाए तो घर से निकाल नहीं सकते हैं किसी को भी, और ये तो हमारा झाड़ू लगाने के बाद ही हो सकता है। तो बाबू को हस्बैंड तब तक जगा लिए थे और देख सकते हैं कि बाबू को जगा के हस्बैंड बरस वरस करवा के उधर छोड़ क्या दिए, तो वो भाग के आके इस रूम में भी फिर से सो गई। तो इस तरह बच्चे को रेडी करना थोड़ा मुश्किल ही हो ही जाता है। बच्चे को सुबह सुबह नींद इतनी ज़्यादा रहती है ना, तो जल्दी रेडी नहीं होना चाहती है Sanvi. तो उसको रेडी करने के लिए थोड़ा सा मोबाइल दे दिए ताकि वो जल्दी जल्दी रेडी भी हो जाए, टाइम ना लगे। बहुत मेहनत से मनाना पड़ा है उनको, क्योंकि इतना सारा वीडियो कैप्चर भी नहीं किए है। अगर उतना कैप्चर करते तो वीडियो बहुत लंबा हो जाता। बहुत मुश्किल से मना के उसको रेडी करके फिर से उसको निकाल दिए और जा रही है पापा के साथ स्कूल। रेडी तो हो गई, थोड़ा तो लेट हो चुका, आज सात पंद्रह बीस में गई है आज स्कूल, सात बीस में स्कूल गई है आज। तो आज थोड़ा तो लेट हो गया, आज तो प्रेयर भी नहीं कर पाएगी शायद, मुझे लग रहा है ऐसा। और उसके बाद फिर Sanvi के स्कूल जाने के बाद मैं आ गई रूम में, क्योंकि इस बेड से सो के जगह थे तो वैसे वैसे तो मेरा उस रूम का सारा कुछ साफ़ सुथरा ही था। इस रूम का बेड बेड बनाना था मुझे, तो बेड को बना लिए। और मुझे मन हो नहीं हो रहा था कि बेडशीट को चेंज करूं, लेकिन फिर बाद में सोची चेंज कर लेती हूँ। वैसे इस रूम का बेड ना हमारा ज़्यादा गंदा होता नहीं है, क्योंकि सुबह तो हम लोग दिन भर इस बेड में रहते ही नहीं है, बस रात में सोने के लिए इस रूम में आते हैं। और अधिकतर हम लोग ना दूसरे वाले रूम में ही पूरे दिन हमारा निकल जाता है। और अभी जैसा कि आप लोग देख रहे हैं कि हम पौधा में पानी दे रहे हैं। और ये वीडियो अब एक कुछ दिन पहले एक वीडियो आप लोगों के साथ शेयर किए थे कि घर में वृद्धि बरकत लाए, और उसके लिए कुछ कुछ टिप्स बताए थे आप लोगों को। तो उस वीडियो को आप लोग अगर देखे होंगे तो आप लोगों को पता होगा कि मैंने क्या बताया था। तो वही पानी को ला करके मैं अभी जो पानी को मैंने रात में भर के रखा था, उस पानी को ला के जो जो हमारा पौधा लगा हुआ था घर पे, वो सारे पौधे में सारे पानी को भी डाल दिए। और और हम मुझे ना घर में थो, थोड़ा सा पौधा लगा हुआ रहता है ना तो कुछ कुछ पौधा लगा रहने से ना घर का लुक ही चेंज हो जाता है। मुझे अच्छा लगता है देखने में। घर में ये सब करना, मुझे घर को डेकोरेट करना बहुत पसंद है, बहुत अच्छा भी लगता है मुझे घर को सजाना। तो घर में अगर पौधा लगा रहता है तो घर अलग ही सुंदर लगने लगता है देखने में। तो लेकिन मैं कुछ ज़्यादा नहीं कर पाती हूँ, थोड़ी मजबूरी है मेरे साथ, उसके कारण भी मैं नहीं कर पाती हूँ। उसके बाद मैं आ गई पोछा लगाने और अभी लगा रही हूँ मैं पोछा। और पोछा लगाने के बाद फिर मैं जाऊँगी नहाने, क्योंकि घर का पोछा, झाड़ू पोछा ये सारा कुछ बेड वेड बन जाए ना तो घर पूरा साफ़ सुथरा हो जाता है और घर पूरा हल्का हल्का भी महसूस होने लगता है। पोछा लग जाने के बाद फिर मैं नहाने भी चले गई और फिर मैं नहा के भी आ गई। नहा के आने के बाद मैं चलती हूँ, पहले पूजा कर लेती हूँ और क्योंकि पूजा करने के बाद ही मैं जो भी कपड़ा धोते हैं वो जो सारा कुछ बाद में पसारते हैं तो पूजा कर लेते हैं, उसके बाद फिर कपड़ा उपड़ा जो पसारना होगा और जो थोड़ा मेकअप वेकअप जो भी करना होगा वो बाद में करेंगे। तो अभी कर रही हूँ मैं पूजा और पूजा करने के बाद जो हो करना था बाकी उसके सारे काम, वो सारे काम को करके फिर आ गई थी मैं डायरेक्ट किचन में, क्योंकि जल्दी जल्दी सब कुछ मैनेज करना होता है तभी टाइम पे सारा कुछ काम कंप्लीट हो पाता है मुझे। और फिर मैं आ गई थी किचन पे। किचन पे आई तो आज बनेगा राजमा, क्योंकि रात में ही भिगोने दिए थे राजमा, तो राजमा बनेगा और हस्बैंड का फेवरेट है राजमा, उसको बहुत पसंद है। तो आज बना रही हूँ राजमा और आलू, आलू के साथ बनाएंगे। तो अभी कुकर में डाल रहे हैं राजमा और आलू, ये सारे को एक साथ उबलने के लिए छोड़ देते हैं, तब तक मैं मसाला भी रेडी करूँगी। तो कुकर में डाले हैं राजमा और दो आलू डाले हैं और फिर पानी का क्वांटिटी अपने अनुसार से पानी डाल के उसमें नमक और हल्दी पाउडर ऐड करके फिर उसको लगा देंगे ढक्कन। उसको वो जब तक उबलेगा तब तक मैं इधर मसाला भी रेडी कर ले रही हूँ। अब मसाला में रेडी कर रही हूँ मैं प्याज और लहसुन, सिर्फ प्याज और लहसुन है और कुछ भी नहीं है। तो ये सारे को जो मैं काट के रखी थी उसको ग्राइंड करेंगे। तो तब तक मैं प्याज को ग्राइंड कर ले रही हूँ और हस्बैंड भी आ गए थे, बाबू भी आ गई थी स्कूल से। तो ये देख सकते हैं बाबू आई है तो कैप लगा के आई है, स्कूल कैप लगा के आज गई थी। और धूप बहुत ज़्यादा हो रही है ना तो इसीलिए कैप लगा लिए थे। और वो लोग आ गए हैं और मैं तब तक मसाला हमारा रेडी हो रहा है और हस्बैंड अब बोल भी रहे हैं कि जल्दी करो मुझे लेट हो जाएगा, क्योंकि Sanvi तो नौ बजे तक आ जाती है स्कूल से, अभी तक नौ बज चुका है और हमारा खाना में भी रेडी लेट है थोड़ा। आज तो कुछ खाए पिए भी नहीं है और बाकी के दिन तो कभी-कभी चाय भी पी लेते हैं, थोड़ा कभी बिस्किट उस्किट कुछ खा लेते हैं, लेकिन आज मैं कुछ भी नहीं खा पाई हूँ। तो आज मन हो रहा है थोड़ा ग्लूकोज पानी ही एक गिलास पी लेते हैं, थोड़ा एनर्जी मिलेगा, क्योंकि बहुत तबीयत थोड़ा ठीक नहीं है ना, तो वीकनेस सा लग रहा है दो दिन से कुछ ज़्यादा ही। तो सोच रहे हैं एक गिलास ग्लूकोज पानी ही पी लेते हैं, उसके बाद फिर सब्जी बनाऊंगी। तब तक हमारा राजमा भी उबल रहा है, राजमा भी तो होगा तभी तो फिर बनाऊंगी। तो राजमा भी रेडी हो रहा है, तब तक मैं एक गिलास ग्लूकोज पानी घोली थी, तो पतिदेव बोल रहे थे मुझे भी एक गिलास दे दो, तो उनको भी दे दिए और फिर मैं भी ले ली।
फिर क्या था, राजमा तो हमारा उबल चुका था, उसके बाद बना रहे थे उसको मसाला को रेडी कर रहे थे ग्रेवी के लिए। तो कढ़ाई चढ़ाए थे, कढ़ाई में डाले थे थोड़ा सा खड़ा मसाला और उसके बाद जीरा। जब हमारा चटक गया सब कुछ तो फिर डाले इसमें प्याज जो ग्राइंड किया हुआ था, प्याज लहसुन, और उसको डालने के बाद थोड़ा फ्राई करना है, मसाला रेडी करना है। और जो प्याज थोड़ा हमारा बारीक कटा हुआ था उसको मैं डालना भूल ही गई थी गप में, क्योंकि पतिदेव उधर से कुछ कुछ बातें कर रहे थे तो मैं उससे बात करने में ना कुछ कुछ भूल भी गई थी। और इसी के कारण प्याज को जो बारीक कटा हुआ प्याज था उसको डालना भी भूल गई थी मैं, तो वो प्याज को भी डाल दिए एक ही साथ में। और आटा भी हमारा तब तक मिक्स हो गया, एक साथ हमारा सारा काम हो चुका है। और टमाटर को भी मैं ग्राइंड करके आधा टमाटर को एक, सॉरी, एक टमाटर को मैं ग्राइंड करके रखी हूँ। जब हमारा ये प्याज हल्का ब्राउन और ज़्यादा ब्राउन हो जाएगा तो फिर इसमें डालेंगे टमाटर जो ग्राइंड किया हुआ है उसको। तो अभी मैं सारा मसाला को ऐड कर रही हूँ, हल्दी पाउडर, मिर्ची पाउडर, जो भी मसाला हमारा है वो सारे मसाला को ऐड कर रही हूँ। और वैसे बाबू तो राजमा खाएगी नहीं, उसको राजमा देंगे नहीं। और उसके लिए मैं आलू जो उबला हुआ था तो वो आलू मैं दो पीस उठा के दो छोटा छोटा टुकड़ा, दो टुकड़ा उसके लिए रख दिए। और उसके लिए तो मुझे दाल बनाना पड़ेगा, तो दाल में ही उसके लिए परवल थोड़ा सा जो ग्रीन सब्जी है वो सारे कुछ को मैं दाल में ही डाल दूँगी ताकि उसको भी थोड़ा सब्जी मिल जाए। तो उसके लिए मैं दाल में ही अलग से बना लूँगी। और यहाँ देखिए हमारा मसाला भी रेडी हो चुका। उसमें फिर जो हमारा उबला हुआ आलू था और राजमा था वो सारे को भी इसमें डाल दिया, हरी मिर्च को भी बारीक कटा हुआ। राजमा का जो ये पानी है उसको तो फेंकना बिल्कुल भी नहीं है, तो उस पानी को भी मैं इसमें डाल दी। और अब इसको ढक करके छोड़ दे रहे हैं पाँच से दस मिनट के लिए। गैस का हीट को मीडियम करके कम करके ही तो उसको छोड़ दिए हैं। और हमारा राजमा भी हो रहा है। इस एक साइड दिए हैं चावल, बाबू के लिए दाल बनाना था तो वो दाल भी बन चुका हमारा। और अब बाकी है रोटी बनाना। और गरम मसाला पाउडर तो इसमें डाली नहीं थी, तो अब इसमें थोड़ा सा मैं गरम मसाला पाउडर ऐड कर दे रही हूँ। और इसका स्मेल जो आ रहा था ना, तो पतिदेव बार बार बोल रहे थे कि बहुत अच्छा बन रहा है लगता है मुझे, क्योंकि इसकी खुशबू बहुत अच्छी आ रही है और लगता है राजमा बहुत टेस्टी बनेगा। और उनसे कुछ कुछ बातें भी हो रही थी और हमारा खाना भी बन रहा था। वैसे भी पतिदेव को ना राजमा बहुत ही ज़्यादा पसंद है, तो उसको बहुत अच्छा लगता है, इसीलिए वो इतना बोल रहे थे। तो वो खाना खाकर ऑफिस भी चले गए, तो वो सारा वीडियो मैं कैप्चर नहीं कर पाया। अभी मैं लगा रही हूँ खुद के लिए प्लेट और आप लोगों के लिए भी ये लग रहा है। तो आ जाइए आप लोगों भी हमले हमारे घर में खाना खाने के लिए। और ब्लॉग को मैं यहीं पे एंड करती हूँ, मिलते हैं फिर नेक्स्ट ब्लॉग में। Tata bye bye.